आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ यहां पर हमें दिये दिये ओप्शन्स को देख कर पताना है कि इन में से कौन सी प्रोसेस में Mendel का Law of Segregation applicable होगा अब यह तो हम जानते हैं कि जब भी हेरेडिटी की या इनहरेटिंस की बात की जाए तो सबसे वेले जिस साइंटिस्स का नाम हमारे सामने आता है वो हैं Gregor Mendel क्योंकि इन्होंने लगातार साथ सालों तक पाइसम सटाइवम यानि गार्डन पीज के प्लांट्स की कई जेनरेशन्स रेज करके यह जानने की गोशिश की थी कि किस तरीके से कोई ट्रेट पेरेंट से अगली जेनरेशन में यानि उसके प्रोजनी में जाता है तो यह सारे एक्सपरिमेंट्स करी आउट करके डेटा कलेक्ट करके इसकी स्टेटिस्टिकल एनालेसिस करने के बाद इन्होंने तीन जेनरलाइजेशन्स हमें दीती जिनने लॉज अफ इन्हेरिटेंस कहते है और जो दूसरे नंबर का लॉज है इसमें लॉज ऑफ डॉमिनेंस के बाद वो आजाता है हमारे पास लॉज ऑफ सेग्रिगेशन तो इसका हम मतलब समझने ही वोशिश करते है मेंडल के अनुसार कोई भी ट्रेट जिसके दो अल्टनेटिफ फॉर्म्स पॉसिबल है जिने आज हम अलील कहते है इसमें से एक अलील डॉमिनेंट होगी और एक रिसेसिव होगी तो सपोज हम मेंडल के गार्डन पीज के प्लांट का यहां पर एक्जाम्पल ने ट्रेट सपोज हम ले रहे हैं प्लांट की हाइट तो स्टेम हाइट के केस में हमारे पास दो दरह की अलील्स पॉसिबल है जो के टॉल प्लांट्स प्रेड्यूस करेगी और हमारी स्मॉल टी हमारी रिसेसिव अलील हो जाएगी जो के डॉर्फ प्लांट्स प्रेड्यूस करेगी तो अब किसी भी इंडिविज्वल में तीन तरह की पॉसिबिलिटी हो सकती है या तो दोनों उसके पास dominant allele हो तो ऐसे case में उसका phenotype जो है dominant हो जाएगा tall plant होगा दोनों अगर उसके पास small tea होगे तो recessive उसका phenotype होगा dwarf हो जाएगा plant लेकिन अगर वो एक heterozygote है यानि उसके पास दो अलग-अलग तरकी alleles है तो फिर भी law of dominance के अनुसार उसका जो phenotype होगा वो dominant ही रहेगा वो plant tall ही रहेगा क्योंकि dominant allele recessive alleles को suppress कर देती है अब यह दो गया हमारा law of dominance लेकिन law of segregation क्या है इसी को law of purity of gametes भी कहा जाता है क्योंकि हम जाने है sexual reproduction की किसी भी process में सबसे जो है important event होता है वो होता है fertilization का और इस fertilization में होता क्या है कि यह दो parents जो sexual reproduction में involved होते हैं एक हमारा male parent दूसरा female parent इन दोनों से दो haploid cells आते है जिनको gametes कहा जाता है और यह haploid cells आपस में जब fusion करते हैं इसी process को fertilization कहते हैं जिससे हमें दो haploid gametes से बना हुआ एक diploid zygote मिलता है जो आगे जाके embryo बनाएगा तो यहाँ पर Mendel का law of segregation से क्या मतलब है कि यह दोनों अलग-अलग aliens है हमारी एक capital T और एक small T एक dominant एक recess है लेकिन जब gametogenesis होती है तो gametogenesis तो meiosis से होती है reductional division से होती है और gametes heploid होता है तो यह दोनों जो हैं यह alien अलग-अलग gamete में जाएंगी यह हमारा जो organism है यह एक 50% जो gamet बनाएगा वो capital T वाले बनाएगा 50% small T वाले बनाएगा और यह दोनों आपस में बिल्कुल separate हैं तूसरे से independent हैं यह दोनों एलिल्स law of segregation में Mendel यह ही कहना जाते हैं एक बर gametogenesis हो गए यह अलग-अलग gamete में चले गए तो इन दोनों का आपस में कोई association नहीं है यह small T भले ही एक tall parent से आया था इसका phenotype तो tall था लेकिन अगर आगे जाके यह किसी दूसरे small T वाले gamete के साथ fuse करता है तो दो small T के मिलने से हमें जो नया individual यहां पर बनेगा इनका प्रोजोनी जो बनेगा वो dwarf ही मिलेगा अब भले ही यह जो gamete आया यह किसी tall parent से आया हो यह भी किसी tall parent से आया हो लेकिन आपस में मिलके यह dwarf phenotype produce कर देंगे क्यों? क्योंकि यह हमारा small T सिर्फ capital T के presence में दबा हुआ था लेकिन otherwise यह खुद को express करेगा उसी तरीके से यहां पर यह capital T अलग हो गया एक बार अगर meiosis में इस से small T से तो small T से इसका फिर कोई लेना देना नहीं है तो इसी को law of segregation कहा जाता है और यह कहां applicable हो रहा है? जब gametes बन रहे हैं, जब reductional division हो रहे है तो parent के पास एक gene की जो दो alleles possible है वो दोनों अलग-अलग gametes में चली जाती है उन दोनों का आपस में कोई association नहीं रहता है यह हमें gametogenesis की process में ही नजर आता है बाकि अगर options देखें तो हमें neosis की कोई process यहां पर नहीं देख रहे है fusion of gametes, यह तो fertilization की process है इसमें दो alleles का इक दूसरे से अलग होना क्या बलकि दो cells आपस में fuse करके zygote बनाता है तो कोई segregation नहीं हो रहे formation of zygote भी fertilization के बाद ही होगी और formation of primary endosperm nucleus यह flaring plants की sexual reproduction का एक हिस्सा है जहां पर central cell के साथ हमारा male gamete fuse होकर यह primary endosperm nucleus बनाता है जो कि आगे जाके endosperm बनाएगा embryo की nourishment के लिए लेकिन इसमें भी क्योंकि fusion हो रहा है यह एक triple fusion की process है तो यहां पर भी हमें किसी तरह की segregation नहीं देखने को मिल रही है अगर हमें law of segregation देखना है तो gametes की formation के दौरानी हम देख सकते है कि जो दो alleles एक individual में एक अठे मौझूत है किस तरह की एक दूसरे से बिलकुल अलग-अलग हो जाते है और फिर आपस में इनका कोई association नहीं रहता बिलकुल independent है एक दूसरे से तो correct answer यहां पर हमारा option D हो गया Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर